दोस्तो आएकू लौज करना वाले हैं अपने आएकू Z6ry को इंडिया में 16 अरच को, एन दोस्तो इसी स्मार्टफ़ोन के लॉज से पहले, इसी स्मार्टफोन के स्पेसिफिकेशनस को लीक कर देया चुका है, तो आज की वीडियो में मैं आपको दाउंगा, इसी स्मार्टफोन के इंडेन प्राइज एन इस प्रसिफिकेशन के बारे में तो पूरी जानकारी के लिए वीडियो में बने रहे हैं तक चलिए शुरू करते हैं यहाँ आपको 6.58 इंजिसका Full HD Plus वाला IPS LCD डिस्पले देखने को मिलेगा 120Hz का refresh rate होगा 240Hz का touch sampling rate होगा DCI P3 white color gamit का support यहाँ आपको देखने को मिलेगा यहाँ आपको triple rear camera setup देखने को मिलेगा जिसमें की 50 make up XL का main camera with eye autofocus 2 make up XL का macro camera होगा 2 make up XL का depth sensor यहाँ आपको देखने को मिलेगा selfies के लिए यहाँ आपको 16 make up XL का water drop notch वाला selfie camera देखने को मिलेगा performance के लिए यहाँ आपको कॉलकू का snapdragon 695 chipset देखने को मिलेगा जो कि एक 5G chipset है 6N architecture पर बना हुआ है यहाँ आपको 4GB slash 6GB slash 8GB LPDDR4 X RAM देखने को मिलेगी and 128 GB UFS 2.2 storage यहाँ आपको देखने को मिलेगा 5000 mAh की बड़ी battery यहाँ आपको देखने को मिलेगी 18W की charging यहाँ आपको देखने को मिलेगी Phantas OS 12 यहाँ आपको देखने को मिलेगा जो की Android 12 पर based होगा 5G support यहाँ आपको देखने को मिलेगा Dual Band Wi-Fi होगा Bluetooth 5.1 होगा Side Mounted Fingerprint Scanner यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा 3.5 mm headphone jack देखने को मिलेगा USB Type-C charging port देखने को मिलेगा 5 layer liquid cooling technology यहाँ आपको देखने को मिलेगी यहाँ आपको extended RAM 2.0 देखने को मिलेगी इसका मतलब है यहाँ आप वो virtual RAM देखने को मिलेगी अब 24 GB यहाँ आपको इस smartphone के 2 color events इंडिया में देखने को मिल सकते हैं Black and Aurora color बात कर इस smartphone के Indian price की तो दोस्तो इस smartphone का जो base variant होगा आपको इंडिया में under 15 के यानि कि 15,000 रुपे से कंद के price में देखने को मिलेगा यहाँ इस smartphone को top variant होगा वो भी आपको इंडिया में around 18 या 90 के यानि कि 18 से 19,000 रुपे के price में देखने को मिलेगा और दोस्तो अगर smartphone इस price point पे इंडिया में launch होता है तो क्या आप इस smartphone को buy करना चाहेंगे या फिर नहीं करना चाहेंगे आप comment करके हमें बता सकते हैं जी हाँ दोस्तों यही थी कुछ बात है जो मैं आपको IQ Z6 smartphone के बारे में बताना चाहता था आज की वीडियो के लिए इतना ही वीडियो पसंद आप वीडियो को लाइक करना चैनल को सस्क्राइब करना और मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स वीडियो में तब दक के लिए जय इंद जय वारत